वॉल्कम बैक दो चैनल जे नहीं पंचाब इल्डी मैंत और दोसन निमीत सिंग आज दी वीडियो देखना एक मुफ्ती नहीं नाम है मुफ्ती एम कास्मी आज आपनों एक बहुत इंट्रस्टिंग इंपॉर्टेंट टॉपिक ते गाल लजेडी है वह दसन लगे है ते वह आज अपर सुना आंगे सारी ने विचार आंगे उनना दा कहना है कि रमजान दा जो महिन है बहुत जल्दी आ गया है आपा सारे नू पता है कि इसलाम दे अकॉर्डिंग बहुत सारी क्यामत दिया निशानिया है कि एक ना एक दिन क्यामत ओनी है दजालने होना ते उस टाइम तक उदिया कुछ निशानिया है ज़िए आप डॉक्टर इसरार अहमस आपने भी दस्यां सी आप वही देखिया थे ए जो मुफ्ती ने आज एनदी अपा गल करांगी एनदी वीडियो ता लिंक में डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं जाके जरूर चेक करें हो सो वीडियो गार दें बिना किसी देरी तो शुरू आज़ो अरे इतनी जल्दी रमजान का महीना आ गया अभी तो रमजान गए थे फिर रमजान आ गए ओहो वक्त तो बड़े तेजी के साथ गुजर रहे है ऐसा लग रहा है एक महीने पहले रमजान थे एक महीने गुजरने के बाद फिर रमजान आ गए इस तरह की बात है आज कल हम लोग आपस में बहुत कर रहे हैं रमजान का आना यकीन अच्छी बात है अल्ह तहला ने एक रमजान हमें और नसीब फर्माया ये अल्ला का बहुत बड़ा फजल और उसका इनाम है लेकिन हिरानी इस बात पर है कि इतनी जल्दी जल्दी वक्त गुजर रहा है एक रमजान गुजरता है दूसरा रमजान आ जाता है अभी तो इद आई थी फिर इद आ गई तो हैरानी होती है इतनी तेजी के साथ वक्त क्यों गुजर रहा है मेरे आजीज भाईयों मेरी बेहनों मैं लाद पिछले साल जो रमजान सी हो अपरिल दे विच शुरू है थी दो के तेन अपरिल लो ते इस वाल एहे बाई ते ही मार्च नो शुरू हो गया थोड़के दिन पहला हो गया बाकी अपन वहां एदा लगदा भी हूंदा है आरे यह दा साल हो घी गया मतलब अजकल पदा ही नहीं लगद़ा कदूं लांग दर prophetsATION लेकिन अग्यe देख देया कि एना दा कि कहना सबर यह कृमत की निशानियों मेशे एक निशानी है वैसे तो कियामत की जितनी भी छोटी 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 निशानिया है वो जाहिर हो चुकी है ये जो वक्त तेजी के साथ गुजर रहा है एक रमजान गुजरा फौरां दूसरा रमजान आ गया इतनी तेजी के साथ वक्त गुजर रहा है जैसे पूरा साल नहीं बलके एक महीना गुजराओ ये वक्त की बरकत का खतम हो जाना क्यामत की निशानियों में से एक निशानी है आईए मैं आपको दो हदीसे सुनाता हूँ जिन हदीसों को सुनने के बाद आपको पता चलेगा के चौदा सो साल पहले रसूल अलाह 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 वसल्म ने जो आज हम लोग फेस कर रहे हैं ना एक जुमा गुजरता है फड़ाक से दूसरा जुमा एक महीने के बाद दूसरा महीना और रमजान तो ऐसे आ रहा है जैसे एक महीने पहले गुजरा हूँ इतनी स्पीट के साथ वक्त गुजर रहा है 14 सौ साल पहले लाह के नबी सल लाह अलाह अलाह वसलम ने जो आज हो रहा है उसके बारे में बयान फरमाया था आई ये वे दो हदीसे कौन कौन सी हैं मैं आपको सुनाता हूँ रसूल लाह सल लाह अलाह वसलम ने इर्शाद फरमाया गयामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक वक्त के अजिज़ा बाहम एक दूसरे के बहुत करीब ना हो जाये चुनाँचे साल महीने की तरह, महीना हफ़ते की तरह, हफ़ता दिन की तरह, दिन एक साथ की तरह और एक साथ आग जलने की तरह हो जाएगा यानि माचिस की तीली से जतनी दिर में आग जलती है इतना तो वक्त की बरकत खतम हो जाएगी और ये क्यों होगा गुनाहों की नहूसत गुनाहों की कसरत और उसकी नहूसत की वज़ा से होगा तो मेरे आजीज भाईओ आज यही तो हम देख रहे हैं न के एक साल जो है वो महीने की तरह हो गया है जैसे एक महीना गुजरता था, पहले की दुपेर पहाड की तरह हुआ करती थी, दुपेर ही इतनी लंबी होती थी कि गुजरती ना थी, और अब तो महीने ऐसे गुजर जाते हैं, पूरा साल ऐसे गुजर जाता है, लगता है कि अभी एक महीना ही गुजरा है, तो ऐसे ही तो जा रहे हैं तो अल्ला के नभी ने इसको 14 सौ साल पहले बयान फर्माया एक दूसरी हदीस में आप अल्यूस लिए रिशारत फर्माया बुखारी से शरीफ की ये रिवायत है जमाना करीब हो जाएगा अमल कम और कमजूर हो जाएगा बुखल पैदा हो जाएगा फितने जाहि रौंगे और हरच की कसरत हो जाएगी लोगों ने अर्द किया या रसूल अल्ला हरच क्या है आप साल लाह अल्यूस ने फर्माया हरच यानी गतल गतल ये आम हो जाएगा आज आप देखिए जैसे ही अखबार आप उठाओ वहां इतने लोग मारे गए उसने इसको कतल कर द आते हैं मारने वाला मार रहा है और मरने वाला क्यों मरा उसको ये पता ही नहीं है तो हर जाम हो जाएगा और पहली जो लाइंती जमाना करीब हो जाएगा जमाना करीब हो जाने का मतलब कि वक्त तेजी के साथ गुजरेगा वक्त बहुत तेजी के साथ भागेगा आज आप तेखें कि वक्त कितनी तेजी के साथ भाग रहें कब हफटा शुरू होता है जुब्ता है है न wrung में इनलगा था ऐसे आजाता है जैसे एक दिन गुझरा हो बस महीने के बाद दूसरा महीना ऐसे आजाता है जैसे एक हफटा गुझरा हो और एक साल के बाद दूसरा साल ऐसे आ रहा है जैसे एक महीना गुजराओ तो ये कियामत की निशानिया हैं इसलिए हमें और आप को चाहिए कि हम और आप अपने दीन पर मजबूती से अमल करें अपनी आखरत की फिकर करें असलाम आलेकूम और रहनतुलाही वीडियो जीदे वेच काफी चंगी गाले नहीं दसी है और ये वाकी साच्छा के दिनाद अजकल पते हैं नहीं लाग रहे है आपां कहीरी साल पराणी गाल भी आपा गेने यारे ता कालदी गाल सी याजी ते उनना दा जड़ा त्रिका शीगा दसंदा कि रमजान बहुत जल सब्सक्राइब के जड़ा वक्त थे जीदे ना खतम उन्दा जा रहे है किनी चीदे ना टपी जान त्यकै त्याते आपन रहे लागता कि रहें रहे घ्रप्री ये फाकी जिमें दुनिया अगे वाहारी है दुनिया बहुत आड़्वांस ओर ये टेकनोलजी बहुत अगे ग तब भी किते सुनामी ते कोशह हो रहा कि असित है कि अधुरहां पहकला जोना हुआ काम कार नहींची है। एक बहुत वधिया वीडियो सिखिया है कि जीदे वेचे के चलो चंगा मैसेज जरूर सिखा के हाँ अपा चंगे काम जरूर करने है तहां जो जड़े लोक है ओ अपनी एद्धान दी वीडियो देखके न ते एद्धान दी विचाहर सोन के ओना दी मांच भी शायद होगा कि जरूर कि कि तो जरूर करें निएद्धान दी वीडियो रहां कि कितना कितना एक्चुली सब जड़ा ही उमन ने चाहरा है जिनने भी लोक हां दा मतलब जो हीउमन नेचेर है ओदे वेचे की है कि सब दा डिफरेंट डिफरेंट है जिमेया पान्जे उंगला ब्राबर नी सब्सक्राइब करेंट है और जो मैं गल्ला का रहे हैं हो सकता है कि एक गल्ला के जाने था मल बस जिद्धान सुन रहे हैं ते टापक गियां लेकिन कईया नूँ शायद ओगलना स्टक होगी दमाब चाहते पॉइंट कर गी कि यार हां तब बंदा बंदी लाइफ हो तो पत पता नहीं लागदागा कि केडी गालक माइंट च फिट होगी ते ओ तो अडी लाइफ चेंज गार देंदी है आपा चंगियां वीडियो ऐसे करके देख दे आ हैं रमजान देविचता खास करके ता जो चंगे वचार चंगियां गल्ला एक दूजिनाल सांजियां उन ते ए एक दफा आप भी हिल ही गए हो ये तो कुरान के अलफाज है ये हक है अल्ला का सही तारूफ है जो ओदेच इनने कमेंट केता किसे ने देखो इंजिनियर मुहांमद अली मिर्शा साब जो ओ शक्स ने ना उनना दी जो गल्ला है वो बहुत कलियर है ते लोकी हिले जान दे मेरा हिलना दा लाजमी है मतलब क्योंकि इनिया मतलब स्टीक गल्ला आपा सौन देया थे यार समझ रहे हो ना मेरी गालनों सो ये काफी डिटेल वीडियो थी आइवुड सुझेस्ट के थोड़ी जनल टोपिक से लेटर इसलाम वीडियो देखे क्योंकि ये स्पेसिफिक ब God is called hamd and this is hamd. Praise of holy prophet is naat. Okay, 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 okay.ichiak hai. Naat ओ उन दिया है कि जनने भी अपनी पीर पैगंबर हो ये या सलाम ज़ है उनना दी जे कर तारीफ किते जा रही है उन्नों कहन देया naat दे जे कर Allah दी तारीफ किते जा रुह है ता उननों कहन देया hamd एक लजमेनों पूरी कलियर होगी क्योंकि आपां लास्ट एक वीडियो देखे सी सहीदा अरीबा फात्मा दी बहुत ही सोनी हम्द सी हो आवाज बहुत सोनी सी बहुत ही सोना मतलब इनने जड़ा हम्द नो पढ़या सी का ते मज़ा आगया सी वीडियो सोनके वीडियो देखे सो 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 हम्द बड़ी ताला ताला मतलब सुभान ताला इदा गंदे न चलो कैंट हो कैंगा ते एक आपां औरते मर्द ली वीडियो से की जीदे वेचे के औरते नमाज पढ़ सकती है अपना मस्जिद वेच के नहीं काफी सारी हैं मिरियां पहना दा मिरियां मतामा दा कमेंट आया ते पढ़के बहुत अच्छा लगा के मैं कोशन पुचिया जीदे उनना सारे ने अंसर के था थैंक्यू सो मच तो ऐसी आई दी एक वीडियो मैं थोड़े चे कमेंटेज करके रेडि के था जो अपना तुसी होर कमेंट करो ते मैं तो आदे कमेंट हमेशा एड जरूर करया करूंगा ता जो तो आदे कमेंटस भी अपना ऑनलाइन इसे सबदे सामने पढ़िये था मैं अनने जवाब भी दे सका ठीक है तो यह से आधी वीडियो तो उनके दलगी कमेंट करके जुरूर दूसे हो जानतु पहला चैनल सब्सक्राइब पका करें हो मेल दें किसी वर उडियोज साथ शरेका